आज फिर हम समाजवादी पार्टी की तरफ से मैनपुरी लोकसभा के उपचुनाव के संबंध में जो प्रशासन का दुरुपयोग किया जा रहा है, उसका एक ज्ञापन, शिकायती ज्ञापन मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश को हम लोगों ने दिया है। श्री के के श्रीवास्तव जी और राधेश्याम जी, हम तीनों लोग उनसे मिले हैं और कल भी हमने ज्ञापन दिया था। भाजपा सरकार जिस तरह से काम कर रही है उसको लोकतांत्रिक परिधि में नहीं कहा जा सकता। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री akhilesh yadav जी ने कई बार कहा है कि भाजपा के रहते लोकतंत्र को गंभीर खतरा है। निर्वाचन का जो तरीका है, उसकी जो निष्पक्षता है, निर्भीकता है, स्वतंत्र मतदान की, की जो व्यवस्था है, उसके लिए भाजपा पहले भी सत्ता का दुरुपयोग कर चुकी है। 2022 के उत्तर प्रदेश के विधानसभा के चुनाव में भाजपा ने वही सत्ता का दुरुपयोग किया और समाजवादी पार्टी की जो सरकार बनने जा रही थी, जनादेश उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के साथ था और श्री akhilesh yadav जी को मुख्यमंत्री के तौर पर उत्तर प्रदेश के मतदाता और जनता देख रही थी, लेकिन उस लोकतांत्रिक व्यवस्था को नष्ट किया भाजपा ने और उत्तर प्रदेश में भाजपा ने अपनी सरकार बनाई है। ये तरीका लोकतंत्र के लिए खतरनाक संकेत देता है। अभी मैनपुरी में जो लोकसभा का उपचुनाव है, जहां श्रीमती dimple yadav जी समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी हैं, वहां पर भाजपा उसी प्रैक्टिस को जारी किए हुए है। पुलिस का दुरुपयोग किया जा रहा है, प्रशासन उसमें लगा हुआ है, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। वहाँ पर कुछ थाना अध्यक्षों को जबरन छुट्टी पर भेजा गया है। जसवंत नगर विधानसभा क्षेत्र में समाजवादी पार्टी के समर्थकों का, कार्यकर्ताओं का, उनके वाहन का चेकिंग जबरन किया जा रहा है, उनको रोका जा रहा है।
इससे ये खतरा पैदा है और इस खतरे की संभावना के लिए हमने निर्वाचन, मुख्य निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश को बताया है कि भाजपा उत्तर प्रदेश में और अब मैनपुरी के लोकसभा के उपचुनाव में निष्पक्ष निर्वाचन में खतरा पैदा कर रही है। तत्काल हस्तक्षेप करें, जिससे जो लोगों का एक विश्वास है लोकतंत्र के प्रति और और चुनाव के लिए वो बरकरार रह सके, भाजपा की मनमानी पर रोक लग सके, सत्ता का दुरुपयोग रुक सके, इसकी तो इसकी तत्काल व्यवस्था की जाए।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।